पुर्तुगाल का तटील शहर पोर्ट्रे आने वाली बॉलिवुड फिल्म वार के लिए टाइगर और रितिक रोशन के बीच एक एक्शन सीन फिल्माने के चलते दो दिन तक लगभग बंद रहा वार के निर्देशक सधार्थ आनन ने कहा हमने पोर्ट्रे में रितिक और टाइगर के बीच एक हाई स्पीड एक्शन सीक्वेंस की शूटिंग की इस सीन में टाइगर को रितिक का पीछा करना था और इसके लिए हमें दो दिनों के लिए पोर्ट्रे के में ब्रिच को बंद क कराने की अनुमती लेनी पड़ी निर्देशक ने कहा कि स्थानिय प्रशाशन फिल्म के कास्ट और क्रू के प्रती बेहत सहयोगी रहे उन्होंने आगे कहा इस एंड्रो लाइन पंपिंग सीन को फिल्माने की हमें अनुमती मिल गई हाला कि ऐसा होते देख वहां के स्थानिय लोग दंग रह गए क्योंकि उन्होंने इस तरह से पहले कभी अपने शहर को बंद होते नहीं देखा था और सभी बेहत उत्सुक्ता के साथ यहोद देखने के लिए आए कि इस फिल्म के चलते उनकी पुल बंद हुई सिध्धार्थ ने आगे कहा उनकी प्रतिक्रिया देखने लायक थी क्योंकि रितिक और टाइगर जिस तरह का एक्शन कर रहे थे उसे देख कर वे हैरान थे यश्राज फिल्म्स द्वारा निर्मित यहाँ फिल्म दो अक्टूबर को हिंदी तमिल और तेलगू में रिलीज होगी आई एनस रिपोर्ट